कोरोना संक्रमेंट को देखते हुए प्रिशासन द्वारा लगता लोगों को समझाईशती जारी है मास्क लगाने, सोचल डिस्टंसिंग का पालंग करने, सेनिटाइजर का उप्योग करने की सरहादी जारी है साथ ही लोगों को किसी भी तरह से भीड लगाने की मनाही की गई है वही अप अद्र अगस्तारा है, जिसके शर्ते सरकार की ओर से गाइडलाइन जारी कर दिये है ग्रह मंत्रारी ने अपनी गाइडलाइन में कहा है कि स्वतंतरता दिवस समहारों में चिकित्सकों सफाई कर्मचारियों जैसे कोरोना युद्धाओं को महमारी के खिलाफ लड़ाई में उनकी उतकरष्ट सेवाओं को ध्यान में रखते हुए आमतरत किया जाना चाहिए महीं ग्रह मंत्रारी ने ये भी कहा कि प्रोग्राम में कोरोना से उबर चुके लोगों को भी बुलाना चाहिए साथी प्रोग्राम का वेबकास्ट करने की सरहा भी दी गई ताकि वो सब भी इस आयोजन का हिस्सा बन सके जो वहाँ मौजूद नहीं हो सकते है गाइडलाइन में कहा गिया है कि इस प्रकार के सभी आयोजन में बड़ी संख्या में लोगों का जमावड़ा नहीं लगे मंत्रारी ने कहा कि ये उच्चत होगा कि स्वतंत्रता दिवस समाहरों के दरान विभिन गतिविधियों और कारिक्रम के संदेशों के जरिये तथा सोशल मीडिया पर प्रधान मंत्री नरेंटर मोदी द्वारागोशित आत्म निर्भर भारत विशे का ठीक धक से प्रचार पसार हो मंत्राली ने कहा कि इस आयोजन को हमीशा से ही भविता से मनाया जाता है इस साल भी इसे अनुकूल तरीके से मनाया जाए ग्रह मंत्रारे ने कहा कि वैश्विक महामारी की बीचिस्वत अंतरता दिवस समाहरों के लिए विभन कारिक्रमों या घतिवतियों का आयोजिन करते वक्त कुछ एहतियाती कदमों का पालन करना निवारी है इसमें शारेरिक दूरी बना कर रखना, मास्क पहनना, साफसफाई की उच्छत व्यवस्था, अधिक भीट भार से बचना, सम्विधन शेल लोगों को सुरक्षित रखना और स्वास्त एवं ग्रह मंत्रारे द्वारा COVID-19 के संबंध में जारे दिशानर देशों का पालन करना शामिल है दिल्ली के लाल केले में होने वाले कारिक्रम में दिल्ली पलिस और सशस्त्र बलू की तरफ से प्रधान मंत्री को सलामी दिना, राशित भज फहराना और 21 बंदुकों की सलामी, प्रधान मंत्री का भाशर, भाशन के तुरंतबाद राश्रकान और अंतमीत तिरंगे गुब पर राश्री द्वाज राज्य के मुख्य मंत्री या जलादिकारी उपमंडली मजिस्ट्रेट और पंचायत इसतर पर सरपंच या गाउं के मुख्या फेहरा सकते हैं। राजपालो या उपराजपालो द्वारा एट हूम स्वागत समाहरो से जोड़ा डिसीजन राजपाल और उपराजपाल का होगा। ग्रह मंत्राले द्वारा जारे दिशानरदेशों के अनुसार ही स्वतंतरता दिवस्त का आयोजन करने को कहा गया है।